तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और ये जो वीडियो है आप लोग के ट्वेल्थ क्लास के उर्दू का जो चैप्टर वाइज Objective क्वेश्चन का सीरीज चल रहा है ना, उसका पार्ट टेन है, हैशटैग टेन। थंबनेल पर आप लोग को लिखा हुआ दिखाई देगा हैशटैग टेन, यानी कि ये पार्ट टेन है जिसमें हम लोग चैप्टर नंबर टेन यानी कि दसवें चैप्टर के सारे Objective क्वेश्चन को कंप्लीट करने वाले हैं। जितना भी Objective क्वेश्चन बन सकता था दसवें चैप्टर से, उन सभी Objective क्वेश्चन को मैं तैयार की हूँ, जो कि बहुत ही ज़्यादा वी यानी कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो हर एक Objective क्वेश्चन को आप लोग को ध्यान से देखना है, फटाफट आप लोग सोच समझकर अपने हिसाब से आंसर दीजिएगा, फिर मेरे आंसर से मिलाइएगा और लास्ट में आप लोग अपना स्कोर ज़रूर बताइएगा कमेंट में कि आप लोग कितना Objective क्वेश्चन सही कर पाए हैं। और बाकी मैं आप लोग को सही आंसर बताऊंगी, तो हर एक Objective क्वेश्चन को ध्यान से देखना है, समझ कर, और उसका सही आंसर आप लोग को याद करते चलना है। ठीक, तो चलिए। हाँ, तो यहाँ से आप लोगों का सवाल स्टार्ट हो रहा है। और देखिए, सबसे पहला सवाल है कि अफसाना इब्राहिम सक्का किस अफसानवी मजमुए से माखूज़ है, यानी कि ये जो कहानी है इब्राहिम सक्का, ये कहानी किस अफसानवी मजमुए यानी कि किस कहानी के किताब से लिया गया है। ठीक, वही आप लोगों को उस किताब का नाम बताना है। तो देखिए, ऑप्शन ए में है चहार दरवेश, बी में है बाग़ बहार, सी में है शिकस्ता बूतों के दरमियान और डी में है गुबार खातिर। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी, शिकस्ता बूतों के दरमियान। ये जो कहानी का किताब है, इसी कहानी के किताब से, इसी अफसानवी मजमुए से ये जो अफसाना है इब्राहिम सक्का लिया गया है, माखूज़ है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। दूसरा सवाल है कि इब्राहिम सक्का अफसाना के अफसाना निगार कौन है, यानी कि इब्राहिम सक्का ये जो कहानी है, इस कहानी के लिखने वाले कौन है, अफसाना निगार कौन है। तो देखिए, ऑप्शन ए में है अबुल कलाम आज़ाद, बी में है सलाम बिन रज़ाक, सी में है शफ़ी जावेद और डी में है अली सरदार जाफरी। तो सही ऑप्शन क्या है? ऑप्शन नंबर बी, सलाम बिन रज़ाक। इब्राहिम सक्का नाम के इस अफसाना के अफसाना निगार हैं Salam bin Razzaq. Option number B is right answer. कि सलाम बिन रज़ाक को किस साल साहित्य अकेडमी इनाम से नवाजा गया, यानी कि सलाम बिन रज़ाक को किस साल साहित्य अकेडमी इनाम मिला था। ऑप्शन ए में है 2004, बी में है 2005, सी में है 2006 और डी में है 2007। तो इसका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, 2004 में सलाम बिन रज़ाक को साहित्य अकेडमी इनाम मिला था। किस चीज़ के लिए? तो जब ये शिकस्ता बूतों के दरमियान नाम का वो कहानी का किताब लिखे थे ना, वो कहानी का किताब बहुत ज़्यादा फेमस हुआ, जिसके वजह से वो कहानी का किताब लिखने के वजह से सलाम बिन रज़ाक को साहित्य अकेडमी इनाम से नवाजा गया था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ये हो गया आप लोगों का option number A right answer. आगे बढ़ते हैं। चार नंबर सवाल है कि सलाम बिन रज़ाक को साहित्य अकेडमी का तर्जुमा अवार्ड कब दिया गया। देखिए, सलाम बिन रज़ाक को दो बार साहित्य अकेडमी की तरफ से इनाम मिला था। एक तो शिकस्ता बूतों के दरमियान नाम का वो कहानी का किताब लिखे थे तो उनको 2004 में मिला था, और उसके बाद से इनको तर्जुमा अवार्ड भी मिला साहित्य अकेडमी की तरफ से। मतलब ये दूसरी भाषा में लिखी हुई कहानी की किताब को ट्रांसलेट किए थे, तर्जुमा किए थे, जिसकी वजह से इनको साहित्य अकेडमी का तर्जुमा अवार्ड मिला था। ठीक है, तो वही आप लोग को बताना है कि कब मिला ये। ऑप्शन ए में है 2001, बी में है उन्नीस सौ अंठानवे, सी में है उन्नीस सौ पंचानवे और डी में है उन्नीस सौ इक्यानवे। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी है। उन्नीस सौ अंठानवे में सलाम बिन रज़ाक को साहित्य अकेडमी का तर्जुमा अवार्ड मिला था, जबकि साहित्य अकेडमी इनाम इनको कब मिला? तो 2004 में, ठीक। और तर्जुमा अवार्ड मिला था उन्नीस सौ अंठानवे में। ये आप लोगों को याद रखना है, दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ।
क्या आपको पता है कि इस चैनल पर लगभग सारे सब्जेक्ट की तैयारी कराई जा रही है, तो क्यों ना इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि वीडियो अपलोड होने के बाद सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे।
पाँच नंबर सवाल है, इब्राहिम सक्का की तालीम कहाँ तक हुई थी? ऑप्शन ए में है चौथे दर्जे तक, बी में है तीसरे दर्जे तक, सी में है पाँचवें दर्जे तक और डी में है सातवें दर्जे तक। यहाँ पर आप लोग को बताना है कि इब्राहिम सक्का कहाँ तक पढ़ा था। ये मैं आप लोग को चैप्टर पढ़ा रही थी तभी बताई थी। इब्राहिम सक्का जो है ना वो चौथे दर्जे तक यानी कि फोर्थ क्लास तक पढ़ाई ही किया था, ठीक। तो ये आप लोगों को याद रखना है। Option number A is your right answer. ये क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है। इब्राहिम सक्का चौथे चौथे दर्जे तक तालीम हासिल किया था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि इब्राहिम सक्का अफसाने में किस गांव का किस्सा बयान किया गया है? ऑप्शन ए में है वज़ीर कोट, बी में है सिमराला, सी में है खुलदाबाद और डी में है धोरन। अफसाना जो है कहानी इब्राहिम सक्का, इसमें किस गांव का किस्सा है, किस गांव के किस्से के बारे में, मतलब किस गांव की कहानी बताई गई है, यही बताना है। तो ये भी मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुकी हूँ। उस गांव का नाम रहता है धोरन। धोरन गांव की कहानी बताई गई रहती है इब्राहिम सक्का नाम के इस अफसाने में, ठीक। तो option number D is your right answer. सात नंबर सवाल है कि किन दो ज़ुबानों के अदब से सलाम बिन रज़ाक से अदबी ताल्लुक़ है? ऑप्शन ए में है हिंदी और मराठी, बी में है अरबी और फ़ारसी, सी में है हिंदी और फ़ारसी और डी में है अरबी और मराठी। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हिंदी और मराठी, ठीक। आगे बढ़ते हैं। आठ नंबर सवाल है कि सलाम बिन रज़ाक मुंबई म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के स्कूलों से कितने बरस तक उस्ताद यानी कि टीचर की हैसियत से मुताल्लिक़ रहे? यानी कि म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के इस स्कूल में वो कितनों कितने साल तक टीचर के तौर पर उस स्कूल में पढ़ाए थे, कितने साल तक टीचर के तौर पर जॉब किए थे, यही आप लोगों को बताना है। तो देखिए ऑप्शन ए में है पंद्रह साल, बी में है पच्चीस साल, सी में है पैंतीस साल और डी में है पैंतालीस साल। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, पैंतीस साल तक जो है ना सलाम बिन रज़ाक मुंबई के म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन स्कूल में टीचर के तौर पर पढ़ाए थे, ठीक, जॉब किए थे। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है कि सलाम बिन रज़ाक की पैदाइश कहाँ हुई? ऑप्शन ए में है गुजरात के अहमदाबाद में, बी में है पंजाब के लाहौर में, सी में है महाराष्ट्र के पनवेल में और डी में है बिहार के मुजफ्फरपुर में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, महाराष्ट्र के पनवेल में जो है ना सलाम बिन रज़ाक की पैदाइश हुई थी। और ऑप्शन में हो सकता है कि जब आप लोग एग्जाम में क्वेश्चन पूछे तो महाराष्ट्र ऑलरेडी सिर्फ महाराष्ट्र दे, पनवेल ना दे, या फिर पनवेल ही दे, महाराष्ट्र ना दे, तो इसलिए मैं दोनों दे दी हूँ कि अगर ऑप्शन में पनवेल रहेगा तो पनवेल टिक कर देना है और अगर महाराष्ट्र रहेगा तो महाराष्ट्र टिक कर देना है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन है कि अब्दुल्लाह भैंसा कौन था। अब्दुल्ला भैंसा कौन था ये मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुकी हूँ, चैप्टर पढ़ा रही थी तो वो सरपंच का लड़का था, याद रखना है। Option number C is right answer. आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ फटाफट। क्वेश्चन नंबर इलेवन है कि सलाम बिन रज़ाक की तालीम कहाँ तक है। ठीक, सलाम बिन रज़ाक कहाँ तक पढ़ाई किए थे? तो ऑप्शन ए में है डिप्लोमा इन एजुकेशन, बी में है एम ए, सी में है बी ए और डी में है इंटर। तो वो पढ़ाई किए थे, मतलब सलाम बिन रज़ाक की तालीम है diploma in education. Option number A is your right answer. आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कि सलाम बिन रज़ाक का पहला अफसाना कब शाये हुआ। सलाम बिन रज़ाक का पहला अफसाना यानी कि पहला लिखा हुआ कहानी कब प्रकाशित किया गया? तो देखिए ऑप्शन ए में उन्नीस सौ बासठ, बी में उन्नीस सौ तिरसठ, सी में उन्नीस सौ चौंसठ और डी में उन्नीस सौ पैंसठ। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? आप लोगों को मालूम होगा, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ चौंसठ में सलाम बिन रज़ाक का पहला अफसाना शाये हुआ यानी कि प्रकाशित हुआ। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन कि बम्बई म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के स्कूलों से वह कब सबकदोश हुए। यहाँ पर आप लोग को बताना है कि सलाम बिन रज़ाक जो है ना बम्बई म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के स्कूलों में जो टीचर के तौर पर वो पढ़ा रहे थे तो वहाँ से वो कब सबकदोश हुए यानी कि कब रिटायर हुए। तो देखिए ऑप्शन ए में उन्नीस सौ संतानवे, बी में उन्नीस सौ अंठानवे, सी में उन्नीस सौ निन्यानवे और डी में है दो हज़ार। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ निन्यानवे में जो है ना वो सलाम बिन सलाम बिन रज़ाक बम्बई के म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के स्कूल से सबकदोश हुए यानी कि रिटायर हो गए। ठीक, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन कि दर्ज ज़ैल में सलाम बिन रज़ाक का लिखा हुआ अफसानवी मजमुआ नहीं है। यहाँ पर आप लोग को बताना है कि इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऐसा ऑप्शन है जिसमें सलाम बिन रज़ाक का लिखा हुआ कहानी का किताब नहीं है। तो देखिए ऑप्शन ए में है शिकस्ता बूतों के दरमियान, बी में है नंगी दोपहर का सिपाही, सी में है माहम की खाड़ी और डी में है मुअब्बर। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, माहम की खाड़ी जो है ना वो सलाम बिन रज़ाक का लिखा हुआ अफसानवी मजमुआ यानी कि कहानी का किताब नहीं है। ठीक है, बाकी शिकस्ता बूतों के दरमियान, नंगी दोपहर और मुअब्बर ये सलाम बिन रज़ाक का लिखा हुआ कहानी का किताब है, अफसानवी मजमुआ है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन कि किसकी किताबों को सलाम बिन रज़ाक ने मराठी से तर्जुमा किया था। किसकी किताब थी जिसको सलाम बिन रज़ाक ने मराठी से, मराठी भाषा से वो ट्रांसलेट किए थे। तो देखिए ऑप्शन में है ए में है कार्ल मार्क्स, बी में है कृष्ण कोल्हटकर, सी में है जॉन जॉन गिलक्रिस्ट और डी में है अता हुसैन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कृष्ण कोल्हटकर की वो किताब थी जिसको सलाम बिन रज़ाक ने मराठी से तर्जुमा किया था। आगे बढ़ते हैं, इसका तो ऑप्शन नंबर बी हो गया सही जवाब है कि सलाम बिन रज़ाक का हिंदी अफसानवी मजमुआ का नाम क्या है और वह कब शाये हुआ। यहाँ पर आप लोग को बताना है कि सलाम बिन रज़ाक जो है ना वो हिंदी में भी कहानी का किताब लिखे थे, तो हिंदी भाषा में लिखा हुआ कहानी का किताब का क्या नाम है और वह कब प्रकाशित हुआ, यानी कि कब शाये हुआ, यही आप लोग को बताना है। तो चलिए फटाफट ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन ए में है उसरी हिंदी कहानियाँ उन्नीस सौ अंठानवे, बी में है नंगी दोपहर का सिपाही उन्नीस सौ सतहत्तर में प्रकाशित हुआ, सी में है धीनू जो कि उन्नीस सौ अंठानवे में प्रकाशित हुआ और डी में है मोयबर जो कि उन्नीस सौ सतासी में प्रकाशित हुआ। तो बताइए सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, धीनू नाम का कहानी का किताब जो है ना वो सलाम बिन रज़ाक का लिखा हुआ हिंदी भाषा में कहानी का किताब है, ठीक, जो कि उन्नीस सौ अंठानवे में शाये हुआ था, प्रकाशित हुआ था। तो option number C is your right answer. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है कि नेशनल बुक ट्रस्ट ने सलाम बिन रज़ाक का मुतर्जमा किताब उसरी हिंदी कहानियाँ कब शाये हुआ, यानी कि ये जो किताब है ट्रांसलेट किया हुआ किताब है ये उसरी हिंदी कहानियाँ, ठीक है, तो ये कब शाये हुआ था यही आप लोग को बताना है। तो देखिए ऑप्शन ए में उन्नीस सौ पंचानवे, बी में उन्नीस सौ छियानवे, सी में उन्नीस सौ संतानवे और डी में उन्नीस सौ अंठानवे। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, उन्नीस सौ पंचानवे में उसरी हिंदी कहानियाँ जो है ना ये शाये किया गया इस किताब को। आगे बढ़ते हैं, देखिए अगला सवाल है कि अब्दुल रब कौन थे? अब्दुल रब जो है ना ये भी मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुकी हूँ, वो स्कूल के हेडमास्टर थे। तो option number C is your right answer. आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है कि कितने साल के बाद सलाम बिन रज़ाक के दौरान नहीं, दौरान नहीं रहेगा, यहाँ पर धोरन रहेगा, धोरन, धोरन गांव के स्कूल में गए रहते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि कितने साल के बाद सलाम बिन रज़ाक जो है ना वो धोरन नाम के गांव के स्कूल में गए रहते हैं। ये भी मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि सलाम बिन रज़ाक पच्चीस साल के बाद गए रहते हैं उस धोरन गांव में, उस धोरन गांव के स्कूल में गए रहते हैं। जबकि और किस चीज़ के तौर पर, तो सलाम बिन रज़ाक जो है ना इंस्पेक्टर के तौर पर पच्चीस साल के बाद गए रहते हैं उस धोरन गांव के स्कूल में। जबकि पच्चीस साल पहले जब सलाम बिन रज़ाक उस गांव में आए थे ना तो वो टीचर के तौर पर आए थे, लेकिन पच्चीस साल के बाद जब वो आए हैं तो एक इंस्पेक्टर के तौर पर आए रहते हैं धोरन गांव के स्कूल में। तो वही यहाँ पर पूछा जा रहा है कि कितने साल के बाद वो आए थे धोरन गांव के स्कूल में, तो पच्चीस साल के बाद। तो option number C is right answer. आगे बढ़ते हैं, ट्वेंटी नंबर सवाल है कि इब्राहिम सक्का किससे मोहब्बत करता था? तो वो थी बेदार खां की बेटी, बेदार खां देशमुख की बेटी थी जिससे इब्राहिम सक्का मोहब्बत करता था। तो option number A is right answer. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है कि जनाब बदरुद्दीन क्या थे? ऑप्शन ए में है स्कूल के इंचार्ज, बी में है स्कूल के प्रिंसिपल, सी में है स्कूल के हेडमास्टर और डी में है कोई नहीं। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, स्कूल के इंचार्ज रहते हैं जनाब बदरुद्दीन साहब।
अब देखिए ये लास्ट सवाल है, सवाल नंबर 22 कि सलाम बिन रज़ाक 25 साल के बाद धोरन, यहाँ पर दौरान लिखा गया है फिर से, धोरन गांव के स्कूल में आए रहते हैं किस चीज़ के तौर पर, यही आप लोगों को बताना है। तो मैं आप लोगों को अभी बताई ना, 25 साल के बाद सलाम बिन रज़ाक आए रहते हैं उस गांव में इंस्पेक्टर के तौर पर। तो option number B is your right answer. जबकि 25 साल पहले धोरन गाँव में सलाम बिन रज़ाक टीचर के तौर पर आए थे, लेकिन 25 साल के बाद वो आए रहते हैं इंस्पेक्टर के तौर पर। Option number B is your right answer. तो ये था चैप्टर नंबर 10 का सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जिसको आज के इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट किए। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई समझ में आया और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करने में मज़ा आया तो वीडियो को लाइक फटाफट कर दीजिए, अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो। और उसके बाद से आप लोग को सबसे ज़्यादा शेयर करना है अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करें। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए फटाफट। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन यानी कि घंटी को दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। ठीक, तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।